प्रदेश सरकार ने छात्र संख्या की शर्त पूरा न करने वाले 90 सरकारी स्कूलों को डी नोटिफाई कर दिया है। इनमें 36 वरिष्ठ माध्यमिक, 34 उच्च माध्यमिक, जबकि 20 माध्यमिक। सरकार ने पहली बार छात्र संख्या के आधार पर इन स्कूलों का स्तर कम किया है। इन सभी स्कूलों को डी नोटिफाई करने के संबंध में राज्य सरकार ने कल शाम एक अधिसूचना जारी की है। इन सभी स्कूलों को पिछले वर्ष स्तरोन्नत किया गया था। पिछले कल जारी हुई अधिसूचना में 90 में से सिराज विधानसभा क्षेत्र के तेईस स्कूल डी नोटिफाई किए गए हैं। इस बीच विपक्ष के नेता जयराम ठाकुर ने सरकार के इस निर्णय को निराशाजनक बताया है। जयराम ठाकुर ने कहा कि सरकार कांग्रेस सरकार बदलने की भावना बदले की भावना से काम कर रही है और जन विरोधी निर्णय लिए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस निर्णय से दूर दराज के इलाकों में विद्यार्थियों को परेशानी का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री को इन निर्णयों पर पुनर्विचार करना चाहिए।
मुझे जानकारी मिली है कि लगभग 90 इंस्टीट्यूशन जो है वो एजुकेशन डिपार्टमेंट के, जिसमें मिडिल स्कूल है, हाई स्कूल है, सीनियर सेकेंडरी स्कूल है, वो डिनोटिफाई किए हैं। और हैरानी की बात तो उसमें यह है कि कुछ एक संस्थान तो एक साल पहले, एक साल से भी ज़्यादा समय से, दो दो साल से, तीन तीन साल से चले हुए थे। क्या पैरामीटर्स उसमें तय किए? और सारी चीज़ों को लेकर के मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि कि हिमाचल प्रदेश में ये बदले की भावना से काम करने का दौर और दूसरा इस प्रकार से जन विरोधी निर्णय लेकर के कांग्रेस पार्टी अगर चाहती है कि उसका भला होगा तो मैं समझता हूँ कि वो बहुत बड़ी गलतफहमी में है। और आज मैं इतना ही कहना चाह रहा हूँ कि जो संस्थान बंद किए हैं उससे दूर दराज के इलाके में बहुत सारे बच्चों को जिनने एडमिशन्स ले ली थी, जिनने पढ़ाई शुरू कर दी थी, स्टाफिंग हो चुकी थी, उन उनको बहुत बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। मेरा मुख्यमंत्री जी से निवेदन है सारी बात के लिए, बार बार इस बात के लिए हम आग्रह कर रहे हैं कि ये इस प्रकार से जो निर्णय लिए हैं उनको पुनः विचार करें और जनहित में हिमाचल प्रदेश में जो संस्थान लोगों की मांग पर खोले गए हैं उनको चलने दें।